हेलो स्टूडेंट्स, आज का टॉपिक है Exercise 2.2 का क्वेश्चन नंबर फर्स्ट। देखिए, Exercise 2.2 के जो क्वेश्चन आप सॉल्व करेंगे तो उसमें कुछ कैलकुलेशन इस तरह के आते हैं, पहले उसको हम लोग समझते हैं। जैसे देखिए, अगर जीरो के पावर अगर टू हो तो उसको इसका वैल्यू कितना होगा। तो जीरो के पावर टू है तो हम इसको ऐसे लिख सकते हैं, यानी जीरो को कई मरतबा लिखेंगे, दो मरतबा, जीरो इंटू जीरो। जीरो में किसी से गुणा करेंगे तो क्या आएगा, जीरो ही आएगा। जैसे अगर थ्री में जीरो से मल्टीप्लाई करते हैं, जीरो को किसी भी अंक से मल्टीप्लाई करते हैं तो क्या आएगा, जीरो ही आता है। या हम ऐसे भी लिख सकते हैं कि जीरो को किसी भी अंक से मल्टीप्लाई करते हैं तो इसका वैल्यू कितना आता है, जीरो आता है। यानी जीरो में किसी से मल्टीप्लाई करेंगे तो उसका वैल्यू कितना आएगा, जीरो आएगा। अब आइए जोड़ते हैं जीरो में। अगर जीरो हम प्लस थ्री लिखते हैं, यानी थ्री में जीरो जोड़ रहे हैं तो ये कितना आएगा, यानी जीरो प्लस थ्री लिखे तो थ्री आएगा। या इसमें हम आप लिख सकते हैं थ्री में अगर जीरो जोड़ते हैं तब भी कितना आएगा, थ्री ही आएगा। तो किसी भी अंक को अगर जीरो में अगर जोड़ते हैं तो वही अंक आता है। अगर हम जो है घटाते हैं, सब्सट्रैक्शन करते हैं, जैसे थ्री में हमने जीरो को घटाया, थ्री माइनस जीरो, तो थ्री माइनस जीरो तो ये क्या होगा, थ्री होगा। लेकिन अगर जीरो माइनस थ्री करते हैं तब क्या आएगा, ये थ्री तो आएगा लेकिन साइन नेगेटिव होगा। तो आखिर ये कैसे आया, देखिए अपोजिट साइन होता है ना, तो वहाँ पर हम क्या करते हैं, सब्सट्रैक्शन करते हैं। अपोजिट साइन में सब्सट्रैक्शन करते हैं और सेम साइन में क्या होता है, एडिशन होता है। हम यहाँ लिख देते हैं, देखिए अपोजिट साइन, अपोजिट अगर साइन होता है तो यहाँ पर हम क्या करते हैं, सब्सट्रैक्शन करते हैं, घटाते हैं। जैसे यहाँ पर देखिए, यहाँ जो है थ्री माइनस जीरो, ये अपोजिट साइन है, यहाँ प्लस है, ये क्या है, यहाँ पर माइनस है, तो हम घटाएंगे, थ्री माइनस जीरो आएगा, थ्री आएगा, लेकिन साइन क्या रखेंगे, बड़े अंक का रखेंगे। तो यहाँ थ्री क्या है, थ्री पर प्लस चार्ज है तो ये प्लस थ्री हो गया। यहाँ देखिए माइनस थ्री आ गया, यहाँ पर भी अपोजिट साइन है, यहाँ पर क्या है, नहीं लिखा गया है तो यहाँ पर प्लस है, आ ये तीन के पास यहाँ पर क्या है, माइनस है, तो प्लस माइनस है तो क्या होगा, सब्सट्रैक्शन होगा। हम घटाएंगे तो थ्री माइनस क्या हो गया, जीरो, थ्री होगा, लेकिन साइन बड़े अंक का रखेंगे तो थ्री का यहाँ पर साइन क्या है, माइनस है, तो माइनस यहाँ रखें। अगर इस तरह के हो जैसे थ्री माइनस टू, और यहाँ पर भी अपोजिट साइन आया, यहाँ प्लस है, यहाँ क्या है माइनस है, तभी क्या करेंगे घटाएंगे, हायर माइनस लोअर करेंगे, तो थ्री में से दो घटाएंगे तो कितना हो गया एक आएगा, लेकिन साइन क्या होगा बड़े अंक का साइन होगा, यहाँ प्लस थ्री है, यहाँ माइनस टू है, तो प्लस प्लस यहाँ पर है, बड़ा अंक है थ्री, यहाँ पर प्लस है, तो प्लस का साइन ये रखेंगे। अगर ऐसे हो टू माइनस थ्री, तो यहाँ पर भी अपोजिट साइन आया, यहाँ प्लस है, यहाँ क्या माइनस है, तो हम इसको घटाएंगे, तीन माइनस दो कितना हो गया वन हो गया, लेकिन साइन क्या होगा माइनस होगा, क्योंकि थ्री थ्री अंक जो है बड़ा है, यहाँ पर साइन क्या है माइनस है, तो यहाँ पर क्या होगा माइनस देंगे। तो जब भी अपोजिट साइन आएगा तो उसमें हम क्या करते हैं सब्सट्रैक्शन करते हैं, तो सब्सट्रैक्शन करते हैं हम घटाते हैं, हायर माइनस लोअर कर देते हैं, लेकिन साइन क्या होगा जो बड़ा अंक होगा उस पर जो भी साइन होगा वही साइन हम क्या करते हैं यहाँ पर लिखते हैं। तो यहाँ क्या है देखिए टू माइनस थ्री हम घटाएंगे, प्लस है माइनस है सब्सट्रैक्शन होगा, तीन में से दो हमने घटा दिए वन आया, लेकिन ये थ्री बड़ा है इस पर साइन क्या है माइनस है, तो माइनस हम देंगे। यहाँ थ्री माइनस टू हमने लिखे हैं, यहाँ प्लस है यहाँ माइनस है, लेकिन बड़ा अंक क्या है थ्री है, यहाँ साइन क्या है प्लस है, तो हमने प्लस लिखेंगे। इसी तरह देखिए अगर सेम साइन होता है, सेम साइन होता है तो वहाँ पर हम क्या करते हैं एडिशन करते हैं, जोड़ते हैं। सेम साइन होगा तो वहाँ पर हम जोड़ेंगे। जैसे लिखते हैं यहाँ पर फाइव प्लस टू, तो ये कितना आएगा, यहाँ पर भी प्लस है यहाँ पर भी प्लस है, तो जोड़ देंगे तो प्लस सेवन हो जाएगा। प्लस को नहीं लिखा जाता है, ये सेवन लिखें तो प्लस सेवन है, माइनस फाइव माइनस टू अगर ये है, देखिए यहाँ पर भी साइन सेम आ गया, यहाँ पर भी माइनस है, यहाँ पर भी माइनस है, सेम साइन है, तो हम इसको जोड़ेंगे तो पाँच और दो कितना हो गया सात, लेकिन साइन क्या होगा नेगेटिव आएगा। तो सेम साइन में एडिशन होगा, अगर प्लस दोनों है तो प्लस में आएगा, अगर दोनों माइनस है तो जोड़ेंगे माइनस में आएगा। इस तरह के जो है आपको जब हम इसको सॉल्व करेंगे इस तरह के कैलकुलेशन आएगा। अब देखिए जैसे पावर होता है, अगर माइनस वन का पावर अगर दो होता है तो यहाँ पर हम कैसे लिखेंगे, यानी माइनस वन का पावर दो है तो माइनस वन को दो मरतबा लिखेंगे, minus one into minus one, तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस हो जाएगा, वन इंटू वन क्या हो जाएगा वन हो जाएगा। तो कहने का मकसद है कि देखिए माइनस का पावर अगर माइनस वन का पावर अगर इवन है, इवन क्या होता है टू फोर सिक्स, ये इवन है। अगर पावर इवन होता है तो हम जो अंक इसमें दिया है उसको मल्टीप्लाएंगे जो आएगा, लेकिन साइन क्या होगा प्लस होगा। अगर पावर जो है ऑड है एक है, तीन है, पाँच है, सात है, तो यहाँ पर साइन क्या होगा, नेगेटिव होएगा। जैसे यहाँ पर देख लिखते हैं माइनस वन के पावर अगर थ्री लिख देते हैं तो ये आएगा माइनस वन ही आएगा, क्योंकि वन को थ्री मतलब वन गुणे वन गुणे वन तो वन आएगा। लेकिन जो है यहाँ पर ऑड आ गया है तो साइन क्या हो जाएगा, माइनस आएगा। इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, देखिए इसको हम ऐसे लिखते हैं minus one into minus one into minus one. अगर माइनस वन माइनस वन या माइनस माइनस क्या हो गया, प्लस हो जाएगा, तो प्लस वन और गुणे ये क्या है, माइनस वन है, तो प्लस वन प्लस माइनस क्या होता है, माइनस ए होता है, तो माइनस वन गुणे वन क्या होगा, वन हो गया। जब देखिए पावर अगर ऑड है तो साइन क्या आएगा, नेगेटिव आएगा। अगर इवन है दो चार छः है तो साइन क्या होगा, पॉजिटिव होगा। यहाँ पर भी आप देख रहे हैं सेम साइन में एडिशन होता है। देखिए यहाँ पर भी हम जोड़ें, यहाँ पर देखिए यहाँ प्लस है, यहाँ पर भी प्लस है, हमने जोड़ दिया। यहाँ देखिए यहाँ प्लस है, सेम साइन है, हमने जोड़ दिया। तो थ्री में या किसी भी अंक में अगर जीरो को जोड़ते हैं तो वही अंक आता है। यहाँ पर देखिए इस तरह के कैलकुलेशन आएगा। एक फार्मूला देखिए, अगर हम लिखते हैं A minus B into A plus B, तो ये होता है A square minus B square. A minus B into A plus B, तो A square minus B square. आपके क्वेश्चन में ये है एक्स माइनस वन और एक्स प्लस वन, ये दिया है, Polynomial दिया है, ये दिया है, तो x minus one और एक्स प्लस वन, तो ए के जगह पर एक्स है और बी के जगह पर क्या है, वन है, तो हम लिख सकते हैं, क्या लिखेंगे, एक्स ए के पावर टू, यानी एक्स के पावर क्या हो गया टू माइनस बी के, के जगह पर क्या है, वन है, तो वन के पावर टू। अब यहाँ देखिए इसको हम कैसे एक्स स्क्वायर और वन के पावर टू यानी वन इंटू वन वन आ जाएगा, तो एक्स स्क्वायर माइनस वन इसका वैल्यू होगा। एक्स को एक्स में गुणा करेंगे, फिर एक्स को वन में गुणा करेंगे, फिर माइनस वन को एक्स में गुणा करेंगे, फिर माइनस वन को प्लस वन में गुणा करेंगे, तब भी क्या आएगा, एक्स स्क्वायर माइनस वन। तो इस तरह देखिए विद्यार्थियों, जब हम क्वेश्चन सॉल्व करेंगे तो इस तरह के कैलकुलेशन में आएगा। तो ये बात यह है कि वैल्यू रखकर मान निकालना बहुत आसान है, लेकिन जो हम कैलकुलेशन करेंगे वो सही कैलकुलेशन हो तभी आंसर सही आएगा। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट क्या कहता है, find the value of polynomial five x minus four x square plus three at x बराबर ज़ीरो, सेकेंड में एक्स बराबर माइनस वन, थर्ड में एक्स बराबर टू। देखिए ये Polynomial है, इसमें वेरिएबल क्या है, एक्स है।
इसमें वेरिएबल क्या है, इसमें x है। अब यहाँ x का वैल्यू दिया है तो इस Polynomial का हमको मान निकालना है कितना होगा। तो क्या करना है कि जो वेरिएबल इसमें x है, x का जो वैल्यू दिया है वो वैल्यू इसमें पुट करेंगे, जो आएगा वही क्या होगा, इस Polynomial का वैल्यू होगा, मान होगा। आइए Polynomial जो दिया है उसमें x का वैल्यू जीरो रखते हैं। तो Polynomial दिया है five x minus four x square plus three, ये Polynomial है, इसमें वेरिएबल क्या है, x है, x का वैल्यू जीरो दिया है, x का वैल्यू इसमें जीरो पुट करते हैं, जो वैल्यू आएगा वही क्या होगा, आंसर होगा। तो फाइव, इसके देखिए फाइव एक्स मीन्स क्या हुआ, फाइव इंटू एक्स, फाइव और एक्स के बीच क्या है, गुणा है। तो हम ऐसे लिखते हैं फाइव, एक्स का वैल्यू जीरो दिया है तो हम जीरो पुट करते हैं, यानी फाइव इंटू जीरो हुआ माइनस फोर, एक्स का वैल्यू जीरो है तो जीरो रख कर पावर कितना कर दें, दो कर दें, और प्लस क्या हुआ, थ्री हुआ। अब देखिए किसी भी अंक को अगर जीरो में मल्टीप्लाई करते हैं तो कितना वैल्यू आता है, जीरो आता है। तो ये जीरो आ गया, अब माइनस फोर अपनी जगह पर रख रहे हैं, जीरो का पावर टू, तो जीरो का पावर टू यानी जीरो गुणे जीरो कितना हो गया, जीरो ही आएगा। तो फोर इसका वैल्यू कितना है, जीरो आ गया, अब प्लस क्या है, थ्री है। अब यहाँ देखिए फिर इसको हम सॉल्व करते हैं, आगे चलते हैं, zero minus four into zero zero होगा, अब प्लस थ्री। अब देखिए यहाँ पर जो है, यहाँ पर जो है आया है उसमें साइन क्या है, अगर सेम साइन होता है तो उसको जोड़ देते हैं, अपोजिट साइन होता है तो घटा देते हैं। सेम साइन किस में आ रहा है, देखिए यहाँ पर प्लस जीरो है, ये प्लस थ्री है, तो इसको जोड़ते हैं तो किसी भी अंक को जीरो में जोड़ेगा तो क्या होगा, वही अंक आता है। तो जीरो जीरो प्लस थ्री कितना हो गया, थ्री आ गया, अब माइनस जीरो, अब यहाँ पर कितना आ जाएगा, इसका वैल्यू क्या आएगा, थ्री आएगा। देखिए ऑपोजिट साइन हो गया, प्लस थ्री है या क्या है, माइनस जीरो है, स्वाभाविक है कि ऑपोजिट साइन है तो घटाएंगे, तो तीन में से जीरो घटाएंगे तो तीन आएगा। साइन किसका होगा, बड़े अंक का होता है, तो थ्री बड़ा अंक है तो प्लस है तो प्लस हमने दे दिया यहाँ पर। आइए सेकेंड में x का वैल्यू माइनस वन दिया है, तो ई एक्स Polynomial में जो वेरिएबल x है, x का वैल्यू क्या रखना है, माइनस वन रखकर इसका वैल्यू हमको निकालना है, वही क्या होगा, आंसर होगा। तो Polynomial जो दिया है वो है five x minus four x square plus three.
मेन है विद्यार्थियों का कैलकुलेशन। आप जो वैल्यू तो आसानी से रख दीजिएगा, लेकिन जब कैलकुलेशन हम करते हैं तो आखिर वो जो उसके बाद जो रिजल्ट आएगा वो कैसे आ रहा है, साइन का भी काफ़ी इंपॉर्टेंस होता है, अन्यथा वैल्यू क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। तो x का वैल्यू कितना दिया है, माइनस वन, तो five into minus one minus four, अब माइनस वन का पावर कितना हो गया, दो हो गया। देखिए पावर इवन है तो साइन क्या हो गया, प्लस आएगा, और प्लस क्या है, थ्री है। देखिए यहाँ पर दिया है, जब भी हम मल्टीप्लाई करते हैं अगर अपोजिट साइन है तो क्या होगा, नेगेटिव साइन आता है। तो यहाँ पर प्लस है, यहाँ पर माइनस है, प्लस इंटू माइनस क्या होगा, माइनस ही होगा। अब फाइव को वन में गुणा करेंगे तो फाइव ही आ जाएगा, माइनस फोर। अब देखिए माइनस वन का पावर है टू है, यानी minus one into minus one. अगर देखिए माइनस वन का पावर अगर टू है तो minus one into minus one, minus minus क्या होगा, प्लस हो गया, और वन इंटू वन वन हो जाएगा। तो यहाँ पर जो है फोर और माइनस वन के पावर टू कितना आएगा, वन आ जाएगा, और प्लस क्या हो गया, थ्री आएगा यहाँ पर। तो माइनस फाइव, ये क्या हो, फोर को वन से मल्टीप्लाई करें तो फोर ए आएगा, साइन यहाँ माइनस है तो हमने लिखा फोर इंटू वन फोर आ गया, प्लस क्या हो गया, थ्री आ गया। अब यहाँ देखिए सेम साइन में क्या होता है, एडिशन होता है, यहाँ पर माइनस है, यहाँ पर माइनस है, साइन दोनों सेम है, तो इसको क्या करेंगे, जोड़ेंगे, एडिशन करेंगे, तो फाइव प्लस फोर कितना हो गया, नाइन आ जाएगा, लेकिन साइन क्या होगा, माइनस होगा, आप प्लस थ्री आ गया। अब यहाँ पर आप जब चलिएगा आगे आगे जब इसको चलते हैं तो क्या मिलेगा, अब देखिए साइन देखिए एक पर माइनस है, एक पर क्या है, प्लस है, साइन अपोजिट आ गया, तो इसका डिफरेंस करते हैं, सब्सट्रैक्शन करते हैं, तो नौ माइनस थ्री कितना हो गया, सिक्स आएगा, लेकिन साइन क्या होगा, बड़े अंक का होगा, ये नाइन बड़ा अंक है, साइन क्या है, माइनस है, तो यहाँ पर क्या देगा, माइनस। तो इस Polynomial का एक्स का वैल्यू अगर माइनस वन रखने पर ये वैल्यू Polynomial के कितना आया, माइनस सिक्स। अब इसमें आइए x का वैल्यू दो दिया है, इसमें x का वैल्यू दो पुट करते हैं तो देखिए इसका वैल्यू कितना आता है, तो five x minus four x square plus क्या है, थ्री है। एक्स का वैल्यू हम यहाँ पर दो रखते हैं, बहुत आसान है, फाइव एक्स इंटू क्या हो गया, टू माइनस फोर, ये एक्स के जब दो रखें पावर कितना हो गया, दो, और प्लस क्या हो गया, थ्री हो गया। अब इसमें गुणा करना है हमको, फाइव इंटू टू कितना हुआ, टेन हुआ, माइनस और टू के पावर टू कितना हो जाएगा, यानी टू के पावर टू हम क्या लिख सकते हैं, टू के पावर टू, टू के पावर टू है तो यह क्या लगेगा, टू इंटू टू, तो ये कितना आ जाएगा, दो गुणे दो कितना हो गया, फोर आ गया, फोर फोर को मल्टीप्लाई करेंगे तो सिक्सटीन आ जाएगा।
अब प्लस क्या है, थ्री है। अब ये आइए, यहाँ प्लस है, यहाँ प्लस है, साइन सेम हो गया, हम क्या करें, सेम साइन में क्या होगा, एडिशन होगा। तो यहाँ प्लस टेन है, प्लस थ्री है, तो कितना हो गया, थर्टीन हो गया, प्लस थर्टीन हो गया। अब माइनस क्या है, सिक्सटीन है। अब यहाँ पर देखिए हम इसको आगे कैसे हम चलेंगे। अब यहाँ प्लस यहाँ माइनस अपोजिट साइन है, तो जहाँ भी अपोजिट साइन होगा तो उसको डिफरेंस कीजिए, तो सब्सट्रैक्शन करते हैं सोलह और माइनस तेरह, तो हम कितना आ गया, थ्री आ गया। अब साइन क्या होगा, तो बड़े अंक का साइन होगा, तो ये देखिए सिक्सटीन बड़ा है, साइन क्या है यहाँ पर माइनस है, तो क्या देखिए माइनस हम लिख देंगे। ये Polynomial का वैल्यू हो गया। विद्यार्थियों मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, पसंद हो तो लाइक और शेयर कीजिए। धन्यवाद।